कितना ज़्यादा डरावना ट्रेलर था, मैंने आज तक अपनी लाइफ में इतना डरावना ट्रेलर नहीं देखा। अब सच कहूँ यार, मेरे चेहरे के हाव भाव ही उड़े हुए हैं, आप मेरे चेहरे से समझ सकते हो कि यार मैं कैसा फील कर रहा हूँ ये ट्रेलर देखने के बाद। टिटू क्या कर रहा है यार, वो खेलने वाली चीज़ नहीं है यार। हाँ मैं कहा था, हाँ सच्ची मेरे जो चेहरे के एक्सप्रेशन है वो आप देख सकते हो कि बहुत ज़्यादा मतलब उड़े हुए हैं। मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है ये वीडियो बनाने से, मुझे कम कम्पी हो रही है कि ये वीडियो कैसे कंप्लीट करूँगा। तो इतना ज़्यादा डरावना ट्रेलर था। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा Roohi, ये मूवी थी ना, हाँ Roohi Movie ट्रेलर के बारे में जो 11 मार्च को सिनेमा में आने वाली है। <laughs> उम्मीद करता हूँ ये फ्री ऑफ कॉस्ट टिकट दे दें। अब ऐसा इसलिए क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट की दिल में बात इसलिए आई क्योंकि यार जिनके हालात रहे ना ये बॉलीवुड वालों के कुछ टाइम से, कुछ टाइम के बहुत ज़्यादा टाइम से कोई ढंग की इनसे मूवी निकली नहीं है, कोई एक आधी बाई चांस गलती से मूवी इनसे अच्छी निकलती है, वरना ये तो जानबूझ के कचरा ही बनाते हैं। इतना घटिया प्रोपोगंडा, इतनी घटिया स्टोरी, कॉपी पेस्ट, इनका यही चलता रहता है। अब उम्मीद होती है ना कि यार हम अपने पैसे कैसे वेस्ट कर दें यार, जहां एक विश्वास होता है कि हाँ ये अच्छी मूवी लेके आएंगे, ज्यादातर इनकी अच्छी मूवी जाती है। हम मानता हूं कि यार कुछ एक टाइम मूवी है वो अच्छी नहीं निकलती, लेकिन अगर ये ज्यादा टाइम से अच्छी लेके आ रहे होते तब तो विश्वास करते कि यार ये अच्छी मूवी लेके आ रहे हैं, कोई ना अगर एक बार खराब चले जाते हैं, लेकिन ये तो यार हर बार ही खराब लेके आते आ रहे हैं। अब कैसे यकीन कर लें कि मूवी अच्छी होगी, उसके ऊपर रुपए इन्वेस्ट करने चाहिए नहीं करने चाहिए। तो इसलिए दिल से इच्छा हुई कि यार ये फ्री ऑफ कॉस्ट या फ्री ऑफ टिकट हमें दे दें ताकि भैया कोई चार्ज किसी का ना लगे। अरे करना चाहिए ना मार्केटिंग का सवाल उठता है कि एक बार कह रहे हैं कि सिनेमा में वापस लेके आए तो फ्री ऑफ कॉस्ट करो ना चीजों को। अब इस मूवी की कहानी के बारे में बात करते हैं, जितना इसका ट्रेलर देख के पता चलता है। उम्मीद करता हूं कि जो मूवी आएगी उसमें ज्यादा कहानी होगी, केवल इतनी नहीं है जो इसमें स्त्री की कॉपी पेस्ट ऐसा जो फील मुझे हुआ जब ये ट्रेलर देख रहा था। ये एक फिक्शनल स्टोरी है, उम्मीद करता हूं कि इन्होंने अपना <laughs> ओरिजिनल सोचो, नहीं ओरिजिनल कैसे, वो तो स्त्री की कॉपी, गरीब कॉपी कह सकते हो। तो इस मूवी के अंदर, इस मूवी के ट्रेलर के अंदर जितना दिखाया गया कि दो इंसान है, एक बुरो बुरो क्या नाम उसका, बोरा और Kattanni, ये दो इंसान है। इनके पास एक लड़की होती है, इनके पास के मतलब इनको एक लड़की मिलती है जिनके शरीर में चुड़ैल होती है, आत्मा होती है। वही कॉन्सेप्ट जो हमें देखने को मिला था स्त्री के अंदर। तो इस ये वाली जो चीजें इसके अंदर दिखाई गई हैं, तो ये दोनों इस लड़की की हेल्प करना चाहते हैं, इसके शरीर से आत्मा निकालना चाहते हैं। तो ये दोनों जाते हैं भूत स्पेशलिस्ट के पास, जहां पर इसके तरी तरीके के टोटके किए जाते हैं इससे आत्मा निकालने के। फिर वहां पर एक भूत स्पेशलिस्ट मिलती है, वो कहती है कि इस लड़की से शादी करो तब इस लड़की का, या फिर कोई भी इससे शादी करेगा तब इस लड़की का भूत निकलेगा या चुड़ैल निकलेगी, जो भी था इसमें दिखाया गया है। और अब बॉलीवुड यार देखो अपने प्यार को कैसे बीच में ना लाए, वो तो यार भूत और इंसान के बीच में प्यार तो करवा कर मानेगा ही ना, तो इन्होंने वही सब चीज की है। और इस मूवी के अंदर कास्ट है rajkumar rao, VarunSharma और एक्सप्रेशनलेस मतलब कि Janhvi Kapoor. अब उम्मीद करता हूं कि यार Janhvi Kapoor ने इस मूवी में अच्छी खासी एक्टिंग की क्लास ली होगी इस मूवी में से पहले, और अर्जुन कपूर से एक्टिंग की क्लास नहीं ली होगी यार, वो भी एक्सप्रेशन लेस चेहरा देखने को मिल रहा था। सच कहूं तो इस मूवी के ट्रेलर में थोड़ी बहुत उनकी झलक दिखी और वो देखकर लगा कि यार कहीं से भी लग नहीं रहा कि Janhvi Kapoor ने मेहनत की है, इसको सीरियसली लिया है।
कमाल है यार। खैर आने वाला टाइम ही बताएगा कि मूवी क्या रंग लाती है। अब देखो यार, कॉन्फिडेंस होना अच्छी बात है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस होना वो बहुत गलत चीज है। अब इस बात का क्या मतलब बनता है, the magic of cinema returns, मतलब कौन से मैजिक की बात कर रहे हो? वो मैजिक था कब और था तो गया कब, और कितना मैजिक लेके आ रहे हो? चलो ठीक है यार, तुम मैजिक लेके आ रहे हो, मान लिया, तुम वापिस जनता को लाना चाहते हो, अच्छी बात है, हर किसी को कमाई करने का हक है, अच्छी चीज है, अच्छी चीजें दिखाओ, लोगों का एंटरटेनमेंट करो, कोई बुराई नहीं है चीज में, लेकिन इतना भी मैजिक मत दिखा देना कि जनता गायब हो जाए। और थोड़ा बहुत मैजिक यार Janhvi Kapoor के ऊपर भी चला था, वो एक्सप्रेशन लेस देखना पड़ रहा है वहां पर यार, <laughs> वो भी और कैसे झेलेंगे। सच कहूँ यार, प्लीज यार टिकट फ्री कर दो, तुम्हारा दिल से शुक्रिया अदा करूंगा मैं। बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।